हेलो एवरीवन, आज हम स्टार्ट कर रहे हैं class6 की आपकी हिंदी की worksheet नंबर 28। डेट है आपकी 31 December 2020। आज की worksheet में हम आपका चैप्टर ऐसे ऐसे एकांकी का आखिरी भाग देख रहे हैं। जैसा कि हमने पिछले कार्यपत्रक में जाना था कि मोहन के पेट में ऐसे ऐसे को मास्टर जी ने अपनी पहली नज़र में ही पहचान लिया कि मोहन बहाना बना रहा है। तो लास्ट worksheet में हमने पढ़ा था कि मास्टर जी को पता चल जाता है कि मोहन के पेट में कोई दर्द नहीं हो रहा, वो बस होमवर्क पूरा ना करने की वजह से बहाने बना रहा है। विष्णु प्रभाकर द्वारा रचित एकांकी में मोहन के साथ और आगे क्या हुआ, क्या-क्या हुआ, आइए कार्यपत्रक के अंतिम भाग को पढ़कर जानते हैं। तो आइए अब हम आगे देखते हैं कि मोहन के साथ क्या होता है, ठीक है। तो मास्टर जी कहते हैं मोहन से, हम्म, शायद सवाल रह गए हैं। तो मास्टर जी कहते हैं तो यह बात है, ऐसे ऐसे काम ना करने का डर है। मास्टर जी मोहन से कहते हैं कि इसका काम नहीं हुआ है तभी इसके पेट में इतना दर्द हो रहा है, सब बहानेबाजी है। तो माँ एकदम चौंक जाती है और कहती है क्या? और मोहन क्या होता है कि मोहन सहसा मुंह छुपा लेता है अपना ये सब सुन के। तो मास्टर जी हंसकर कहते हैं कुछ नहीं माता जी, मोहन ने महीना भर मौज किया, यानी पूरे मन तो उसने मस्ती की, स्कूल का काम रह गया, आज ख्याल आया, बस डर के मारे पेट में ऐसे ऐसे होने लगा, ऐसे ऐसे, क्योंकि अचानक से उसके ऊपर इतना ज़्यादा बर्डन आ जाता है ना काम का, पूरे टाइम तो उसने मस्ती की, अब अचानक से काम करना पड़ रहा है तो वो बहानेबाजी करने लगता है, ठीक है। उसके बाद मास्टर जी कहते हैं अच्छा उठिए साहब, वो मोहन को कहते हैं उठिए, आपके ऐसे ऐसे की दवा मेरे पास है, स्कूल से आपको 2 दिन की छुट्टी मिलेगी, आप उसमें काम पूरा करेंगे और आपका ऐसे ऐसे दूर भाग जाएगा। तो मास्टर जी कहते हैं तुमको 2 दिन की छुट्टी दी जाएगी, तुम अपना काम पूरा कर लेना, ठीक है। और मोहन क्या करता है, उसी तरह वो मुंह छुपा के रखता है। अब मास्टर जी कहते हैं अब उठकर सवाल शुरू कीजिए, उठिए खाना मिलेगा। उसके बाद मोहन उठता है, माँ ठगी से देखती है, पिता और दीनानाथ दवा लेकर प्रवेश करते हैं, ठीक है। उसके बाद जो उसकी माँ होती है वो कहती है क्यों रे मोहन, तेरे पेट में तो बहुत बड़ी दाढ़ी है, हमारी तो जान निकाल दी, 15-20 रुपये खर्च हुए सो अलग। तो उसकी माँ कहती है कि इतना ज़्यादा तूने बहाना बनाया और हम लोगों की बिल्कुल जान निकाल दी, कितना परेशान हो गए थे हम लोग, ऊपर से पैसे खर्च हुए बिना बात के सो अलग। तो पिता की ओर देखते हुए कहती है देखा जी आपने उसकी माता। तो पिता कहते हैं चकित होकर बिल्कुल, क्या हुआ क्या हुआ? तो माँ कहती है क्या क्या होता, यह ऐसे ऐसे का पेट दर्द नहीं, स्कूल का काम ना करने का डर है। उसकी माँ बताती है कि इसके पेट में कोई दर्द वर्द नहीं हो रहा है, ये खाली इसका होमवर्क पूरा नहीं हुआ है, इस वजह से बहानेबाजी कर रहा था। तो उसके जो पिता होते हैं वो कहते हैं दवा की शीशी, जैसे वो सुनते हैं दवा की शीशी उनके हाथ से छूटकर फर्श पे गिर जाती है और एक क्षण सब ठगे से मोहन को देखते हैं।
फिर हंस पड़ते हैं। उसके बाद सब लोग ऐसे एकदम चौंक के देखते हैं और फिर सब लोग हंसने लगते हैं। दीनानाथ जी कहते हैं, वाह मोहन वाह। उसके पिताजी कहते हैं, वाह बेटा जी वाह, तुमने खूब छकाया, यानी तुमने हमको खूब परेशान किया, खूब थकाया। उसके बाद एक अठारह के बाद क्या होता है कि पर्दा गिर जाता है और कहानी आपकी यहीं समाप्त हो जाती है। ठीक है, उसके बाद आपके क्वेश्चन आंसर दिए गए हैं। जैसा कि फर्स्ट क्वेश्चन है, ऐसे कौन-कौन से बहाने होते हैं जिन्हें मास्टर जी एक बार में सुनकर समझ जाते हैं। तो बच्चे अक्सर काम ना होने पर या स्कूल लेट पहुंचने पर बहुत सारे बहाने बनाते हैं। तो ऐसे कौन-कौन से बहाने होते हैं जिन्हें सुनते ही जो टीचर्स होते हैं वो तुरंत समझ जाते हैं। जैसे कि कई बार बच्चे सिर में दर्द होने का बहाना करते हैं अगर होमवर्क पूरा ना हुआ हो, या फिर चक्कर आने का बहाना करते हैं, होमवर्क की कॉपी घर भूल जाने का बहाना करते हैं कि काम तो पूरा हो गया था लेकिन कॉपी घर छूट गई है। इसके अलावा पेट दर्द का बहाना भी करते हैं, किसी रिश्तेदार के घर चले जाने का बहाना करते हैं कि हम चले गए थे इस वजह से काम पूरा नहीं हुआ, घर पर बहुत काम था, इस तरह का बहाना भी करते हैं। पिताजी के शहर से बाहर गए होने का बहाना करते हैं, बस छूट जाने का बहाना करते हैं। तो इस तरह के कई सारे बहाने होते हैं जो बच्चे टीचर से करते हैं और जो टीचर्स होते हैं वो समझ जाते हैं। ठीक है, क्वेश्चन सेकंड है आपका कि ऐसा होता तो क्या होता, यानी कि अगर स्टोरी थोड़ा सा चेंज हो जाती, मान लीजिए कि मास्टर पूछते कि स्कूल का काम तो पूरा कर लिया है और मोहन हाँ में सिर हिलाता, यानी जो मोहन है वो बोलता कि हाँ काम मेरा पूरा हो गया है, तो मोहन कहता कि जी सब काम पूरा कर लिया है। तो ऐसी स्थिति में नाटक का क्या अंत होता, सोचकर लिखिए। अगर स्टोरी में तो ये हुआ कि मोहन बहाना बना रहा था, लेकिन अगर उसका ये बहाना नहीं होता, सच में उसके पेट में दर्द होता तो क्या होता। तो ऐसी स्थिति में मास्टर जी समझ जाते कि मोहन बहाना नहीं कर रहा है, उसके पेट में सचमुच दर्द हो रहा है। वह मोहन के माता-पिता को उसका ठीक तरह से इलाज कराने की सलाह देते। तो मास्टर जी को क्योंकि पता चल जाता कि मोहन कोई बहानेबाजी नहीं कर रहा है, इसके पेट में सचमुच दर्द हो रहा है, तो मास्टर जी क्या करते कि उसके माता-पिता को सलाह देते कि इसका जल्दी से जल्दी और अच्छे से अच्छा इलाज करवाया जाए। क्वेश्चन थर्ड है आपका कि स्कूल के काम से बचने के लिए मोहन ने कई बार पेट में ऐसे ऐसे होने के बहाने बनाए। मान लो एक बार उसे सचमुच पेट में दर्द हो गया और उसकी बातों पर लोगों ने विश्वास नहीं किया, तब मोहन पर क्या बीती होगी। तो जैसे मोहन बार बार बोलता है कि उसके पेट में ऐसे ऐसे दर्द हो रहा है, ऐसे ऐसे दर्द हो रहा है। कई बार हम लोग ऐसा बहाना बनाते हैं, ठीक है, बच्चे होते हैं, बड़े लोग भी होते हैं, कभी कभी ऐसा बहाना बनाते हैं और कभी ऐसा हो जाए कि ये घटना सच में हो जाए तो सोचिए कि उस व्यक्ति पे, जैसे कि मोहन पे क्या बीतेगी। तो हमें चर्चा करके ये लिखना है, यदि कभी सचमुच दर्द हो जाए और लोग उसकी बातों पर विश्वास ना करें तब जाकर मोहन को पता चलेगा कि झूठ बोलने से क्या नुकसान होता है। तो अगर सच में कभी उसके पेट में बहुत ज़्यादा दर्द हो जाए और कोई उसकी बात पर विश्वास ना करे, सबको लगे कि इसको स्कूल नहीं जाना है या होमवर्क नहीं करना है, इस वजह से ये नाटक कर रहा है, तो उसको पता चलेगा कि झूठ बोलना कितनी गलत बात होती है, झूठ बोलने से कितना ज़्यादा नुकसान होता है। ठीक है, उसे अपनी आदत पर पछतावा होगा और उसकी ये जो आदत है झूठ बोलने की, इस पे उसे पछतावा होगा और संभवतः ऐसा हो सकता है वो भविष्य में कभी झूठ बोलने से तौबा करे, यानी भविष्य में इन फ्यूचर वो कभी भी झूठ ना बोले, ठीक है। इसीलिए कभी भी काम को लेके काम चोरी नहीं करनी चाहिए, हमें झूठ नहीं बोलना चाहिए, वरना अगर इन फ्यूचर हम फंस गए तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकती है, बिल्कुल मोहन जैसे। ओके।